नमस्कार दोस्तों, तो manchester city के रिगार्डिंग आप सबने न्यूज़ देख ही ली होगी और इंग्लिश एफए ने manchester city के ऊपर जो प्रीमियर लीग के 100 से भी ज़्यादा ffp रूल्स ब्रेक होने का आरोप लगाया है। तो क्या होगा manchester city का फ्यूचर, क्या वो रेलीगेट हो जाएगी, सारी चीज़ें आज हम जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या इंग्लिश एफए ने आरोप लगाए है। तो जो इंग्लिश एफए ने ffp रूल्स ब्रेक होने में आरोप लगाए उसमें उन लोगों ने बताया कि आपने 2009-10 से 2017-18 सीजन तक, तो इस सीजन के दौरान के जो आरोप लगे हैं, ना कि जो रिसेंट सीजन हुए उसके, तो इसमें उन लोगों ने बताया कि आपने अपनी एक्यूरेट फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन नहीं बताई है। उसके अलावा आपने अपनी ऑपरेशनल कॉस्ट हो, रेवेन्यू हो, स्पॉन्सरशिप डील्स हो, या फिर मैनेजर की सैलरी हो, या फिर प्रॉफिट एंड सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट हो, ये सारी चीज़ों में आपने कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं कि मैनोवर किया है और चेंजेस करके एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं दी है जो ffp रूल्स के अंदर आती है वो। तो ये सारे आरोप यहाँ पे ffp ने लगाए। इसके जवाब में manchester city का भी स्टेटमेंट आया है। तो manchester city ने क्या बोला है कि हम तो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज्ड है ये जो एलिगेशन लगे हैं इंग्लिश एफए की ओर से। नो डाउट हम डेफिनेटली कोऑपरेट करेंगे, हम भी welcome करते हैं इंडिपेंडेंट जो कमीशन बिठाया जाएगा उसका, और उनके पूरा सपोर्ट करेंगे, उसको सारी एक्यूरेट डिटेल भी देंगे। उन्होंने ऐसा भी बोला है कि हमने ऑलरेडी अपनी जो सारी डिटेल्स होती है वो फुल लेंथ में दी रखी है प्रीमियर लीग को, लेकिन फिर भी ये आरोप लगाए। और उन लोगों ने ऐसा भी लास्ट में बोला है कि हम भी चाहते हैं कि इस मैटर को वन फॉर ऑल हम भी सोल्व करना चाहते हैं, क्योंकि आप सबको पता है कि इससे पहले यूएफा ने भी सैंक्शन लगा रखा है ffp रूल्स ब्रेक करने के आरोप में manchester city के साथ में। तो वो मामला क्या था कि जो 2019 था तब प्रीमियर लीग ने भी सॉरी यूएफा ने भी सिमिलर से ही आरोप manchester city के ऊपर जो यूएफा के ffp रूल्स होते हैं उसके ब्रेक होने के लगाए थे कि जहाँ पे दो साल का उन लोगों को यूरोपियन कंपटीशन में ना पार्टिसिपेट करने का बैन और 30 मिलियन पाउंड का वहाँ पे फाइन लगाया गया था। लेकिन उसको manchester city ने court of arbitration for sports में जाके अपील किया था और वहाँ पे वो केस जीत गए थे और वो आरोप हट गए थे जो स्विट्जरलैंड में वर्क करती है। लेकिन इस बार कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन यहाँ पे नहीं आएगी, क्योंकि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की जो जुडिशरी है उसमें जो इंग्लिश एफ है वो नहीं आता है, तो इसी इसी की बदौलत manchester city वहाँ पे अपील नहीं कर सकती। तो इसके अलावा अब what next for Manchester City, क्या क्या यहाँ पे पनिशमेंट हो सकते हैं। तो सबसे पहला तो पॉइंट डिडक्शन हो सकते हैं, लेकिन वो अभी नहीं होंगे जब तक वो जो इंडिपेंडेंट कमीशन नहीं बैठेगा तब तक नहीं होगा। उसके अलावा एक्सपल्सन फ्रॉम प्रीमियर लीग ये भी हो सकता है, या फिर क्लब करके आप जितने भी आरोप लगे उसके जो क्लोज होते हैं, जो प्रीमियर लीग की रूल्स बुक है उसके अकॉर्डिंग फाइन भी लग सकता है। ये सारे मिला जुला के इस तरह के आप, आप बोल सकते हैं कि manchester city के ऊपर वो सैंक्शन लगा सकते हैं। तो ये जो कमीशन बैठेगा इसको डिसाइड कौन करेगा, तो इसका नाम है भाई मरे रोल्सन।
केसी जो प्रीमियर लीग की इंडिपेंडेंट जुडिशियल पैनल है उसके चेयरपर्सन है, वो तीन लोगों की एक इंडिपेंडेंट कमीशन बिठाएगा जिसमें एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट को भी इंक्लूड करेगा और दो और बंदे हो गए, वो पूरा अपना जो सारे एलिगेशन लगाए गए उसको रिव्यू करेंगे, उसको जज करेंगे और उसके बाद वो एक रिपोर्ट निकालेंगे कि क्या ये सच सही एलिगेशन है या सही एलिगेशन नहीं है। और उसके बाद भी अगर manchester city या इंग्लिश एफ उससे भी संतुष्ट नहीं होते हैं तो फिर वो एक और रिव्यू कमेटी बिठाई जाएगी और वो डिसाइड करेगी कि जो ये रिव्यू, ये जो इंडिपेंडेंट कमीशन बैठा था वो उसने जो रिपोर्ट दी वो सही थी या गलत थी, तो उसके बाद उसके ऊपर डिसीजन होगा। तो ये सारा जो प्रोसेस होगा उसमें काफ़ी लंबा टाइम लगेगा। ये मतलब आप, आप कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि इस सीज़न और भी हो सकता है और उसके बाद ये लग सकते हैं। तो जो सारे अगर मान लीजिए कि जो पॉइंट डिडक्शन और वो है वो अभी नहीं होंगे, वो जो भी ये प्रूव हो जाएगा इंडिपेंडेंट कमीशन के बाद तभी ये लागू होगा, तब तक ये कुछ लागू नहीं होगा। इसमें कौन-कौन से बंदे इन्वॉल्व है जो 2009 से 2018 तक बता रहे हैं, तो इसमें भाई अभी तक जो आप बोल सकते हैं कि चेयरमैन है manchester city के खलदून अल मुबारक, उसको उसका उसकी गलती बताई जा रही है। उसके अलावा गैरी क्रुक उस टाइम पे सीईओ थे, उसके अलावा C A C F O Simon Pearce की गलती बताई जा रही है। उसके अलावा जॉर्ज चुमिल्स जो उस टाइम पे चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे। तो ये सारे बंदे इसमें इन्वॉल्व है और इन सबको यहाँ पे एक्सपोज किया है एक बंदे ने जो जिसका नाम है लुई पिंतो, जिसने मतलब आप बोल सकते हैं कि जो ईमेल से उसके थ्रू इस सारी चीज़ को निकालता और उसको बाद में डेर स्पेगल जो एक जर्मन आउटलेट है, मीडिया आउटलेट, उसने 2018 में ये, ये न्यूज़ ब्रेक की थी और उसी के बाद यूएफा एक्शन में आया था। आप सबको पता होगा कि 2019 में यूएफा ने जांच चालू की थी अगेंस्ट manchester city और 2020 में सैंक्शन लगाया था और फिर वो सारा मामला हुआ था। तो 2018 के बाद इसीलिए है क्योंकि जो जर्मन आउटलेट है, न्यूज़ आउटलेट डेयर स्पेगल, उसने ये न्यूज़ 2018 के एंड में ये न्यूज़ ब्रेक की थी और वहीं से सारा मामला ये चालू हुआ है और उसी के बाद यूएफा ने रिएक्ट किया और उसके बाद अब इंग्लिश एफए रिएक्ट कर रहा है। तो इसमें यूएफा ने पहले रिएक्ट इसलिए किया किया क्योंकि आप सबको पता है कि जो यूएफा यूएफा के ffp रूल्स है वो compare to English FA काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। तो इसीलिए आप देखिए कि जो manchester city ने जो सारे आप बोल सकते हैं कि जो ffp के अंडर रहने के लिए जो सारे चेंजेस किए है वो यूएफा के ffp रूल्स को ध्यान में रखते हुए किए, क्योंकि उसको भी पता है कि अगर यूएफा के ffp रूल्स में हम सही साबित हो गए तो हम ऑब्वियसली इंग्लिश एफए के रूल्स में डेफिनेटली सही साबित हो ही जाएगी। इसमें पेप गार्डियोला का क्या स्टांस है वो भी एक जानना ज़रूरी है। तो पेप ने इससे पहले भी जब यूएफा के यूएफा ने सैंक्शन लगाया था तब भी उसने बोला था कि अगर ये साबित होता है कि manchester city ने F F financial fair play को ब्रेक किया है तो मैं उसी दिन वो manchester city के साथ मेरा कोई रिलेशन नहीं रहेगा। उसने वो उस टाइम पे भी क्लियर कर बोला था। और अब next press conference Manchester City के जो मैनेजर है पेप गार्डियोला उसकी सैटरडे को है I think जो एस्टन विला का मुकाबला है उससे पहले होगी, तो वहाँ पे पता चलेगा कि क्या वो इस पूरे मामले के ऊपर अपना राय देते हैं। उसके अलावा दूसरे क्लब का इसके ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा वो सारा भी जानना ज़रूरी है। तो भाई दूसरे क्लब्स क्या manchester city को शू कर सकते हैं? तो इससे पहले भाई ऐसा हो चुका है शेफील्ड यूनाइटेड वेस्ट हैम के बीच में कि जहाँ पे मामला हुआ था तब वेस्ट हैम को पेनल्टी मिली थी और उनको मतलब क्या बोलते हैं कंपनसेशन देना पड़ा था शेफील्ड यूनाइटेड का। तो ये सारे भी अब मामले आ सकते हैं, वो फिर लंबा केस चलेगा, वो सारी चीज़ें हो सकती है कि दूसरे क्लब्स भी manchester city को शुरू कर सकते हैं कि आपके इस फाइनेंशियल प्लेयर की बदौलत हम पॉइंट लूज़ किए और सारे चीज़, तो ये सारा मामला वहाँ पे भी आ सकता है। उसके अलावा क्या यूएफा के अंदर जो अभी पार्ट कर रही है Manchester City round of sixteen में, उसमें कोई इम्पैक्ट होगा? तो भाई अभी कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, वो कंटिन्यू रहेगा, जो लेप्जिग के सामने मुकाबला है वो सारी चीज़ें कंटिन्यू रहेगी। लेकिन जब ये फाइनल वर्डिक्ट आ जाएगा तब भाई यूएफा भी एक्शन ले सकता है, क्योंकि जो आपने लाइसेंस लिया लिया होता है यूएफा में खेलने के लिए वो इंग्लिश एफए के थ्रू लिया होता है। तो इंग्लिश एफए अगर ये प्रूवन प्रूव गिल्ट कर कर देती है manchester city को, तो फिर यूएफा को भी एक्शन लेने पड़ेंगे, चाहे भले ही वो आर्बिट्रेशन कोर्ट में मैं जो मुकदमा हुआ था उसमें हार गए थे, लेकिन through English FA Manchester City खेलती है यूएफा चैंपियंस लीग में या फिर यूरोपियन कंपटीशन में, तो इसी की बदौलत अगर जो ये मामला प्रूव हो जाता है तो डेफिनेटली वहाँ पे यूएफा भी सैंक्शन लगा सकती है। और इसमें एक और एंगल बताया जा रहा है कि जो गवर्नमेंट है वो यूके, वो अभी एक बिल ला के लाने वाली है इंडिपेंडेंट फुटबॉल रेगुलेटर का। इसी की बदौलत इंग्लिश एफए ने ये एक मतलब अचानक से एक कदम उठाया है और आप बताना चाहते हैं कि हम भी मतलब फुटबॉल को सही तरीके से हैंडल कर रहे हैं। तो ये एक, क्योंकि वेनसडे को ये यूके अनाउंसमेंट करने वाली है यूके गवर्नमेंट इसके रिगार्डिंग, तो वो भी एक यहाँ पे एंगल दिखाया जा रहा है कि भाई ये कोई सच में एलिगेशन नहीं है, ये तो सिर्फ बताने के लिए कि भाई आ, हम भी आ, मतलब इंग्लैंड में आ, फुटबॉल को सही तरीके से आ, क्या बोलते हैं चला रहे हैं इंग्लिश एफए। तो इस तरह की बातें भी निकल के आ रही है। तो ओवरऑल अगर मामला आप देखें तो गाइस ये पूरा लेंथ ही एक जुडिशियल प्रोसेस होगा कि जहाँ पे कमीशन बैठेगा, उसके बाद वो रिपोर्ट बनाएगा, सारी चीज़ें होगा, फिर उसका रिव्यू कमीशन होगा, टाइम निकलेगा। तो इसमें सारा भाई पॉलिटिक्स, पावर, जुडिशियल सारा इंक्लूड होगा। तो मेरे को लगता है कि जो फाइनल होगा, मेरे को जो अभी लग रहा है I think Manchester City कैसे ना भी कैसे करके I think वो हैंडल कर लेगी इसको, I think, क्योंकि आप सबको पता है कि किस तरह से गवर्नमेंट और उन सबके रिलेशन वर्क करते हैं, तो I think वही फाइनल में होगा। लेकिन अभी तो ये मतलब एक टॉक ऑफ द टाउन खबर है, तो मैंने सोचा कि इसके रिगार्डिंग आप सबको सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाए। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा गाइस तो please don't forget to like share subscribe. Thank you very much for watching this video. Take care, bye bye.